हेलो एवरीवन, सो यार आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CBSE 2023 के जो boards में होने वाले मैथ्स के पेपर के बारे में कि कौन-कौन से जो टॉपिक्स हैं तुम्हारे मैथ्स सब्जेक्ट में जो कि CBSE में काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, उनसे सवाल आएंगे आएंगे। जैसे boards में क्या होता है कि कई टॉपिक्स ऐसे होते हैं जिनसे हर साल सवाल पूछे जाते हैं, तो वो जो कॉमन टॉपिक होते हैं वो कौन-कौन से हैं उन पे हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे और देखेंगे कि हर चैप्टर में तुम्हें कौन-कौन से जो टॉपिक्स हैं वो तो एटलीस्ट करने चाहिए जिनसे तुम्हारे 80 या 90% जो मार्क्स हैं वो आराम से बन जाएंगे यदि तुम वो, वो टॉपिक्स जो है वो तुम यदि कर लेते हो तो। क्योंकि मैक्सिमम जो प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं boards में CBSE में वो इसी पैटर्न पे इन्हीं टॉपिक से पूछे गए हैं, ठीक है। तो चलिए अपन पहले देखते हैं कि कौन-कौन से जो चैप्टर्स हैं मैथ्स में वो 2023 boards में हैं। जैसे रिलेशन एंड फंक्शंस और आईटीएफ हैं वो तुम्हारे 8 मार्क्स कवर करेंगे। ऐसे ही मैट्राइसेस एंड डिटरमिनेंट हैं वो तुम्हारे 10 मार्क्स कवर कर रहे हैं। फिर ये, अ, कैलकुलस वाला पोर्शन आ जाता है पूरा, जो कि पूरी Class 12 में हम एक बहुत ज़्यादा अहम रोल प्ले करता है और सबसे ज़्यादा मार्क्स का भी है वो। उसमें जो तुम्हारे 5 टॉपिक हैं वो कवर होते हैं, continuity and differentiability, application of derivative, integration, application of integration या फिर तुम एरिया बोलो, और लास्ट जो चैप्टर आता है वो आता है डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक है। फिर चैप्टर नंबर 10 और जो चैप्टर नंबर 11 है वो तुम्हारे दोनों सेपरेट, अ, एक टॉप, एक पूरा का पूरा एक पोर्शन लेके आते हैं वेक्टर थ्री डी का, जो कि 10 मार्क्स का है। फिर एलपीपी और जो प्रोबेबिलिटी है वो तुम्हारे सिलेबस में 8 मार्क्स की है। तो यदि सिलेबस में यदि चैप्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊं तो सबसे ज्यादा जो स्कोरिंग जो चैप्टर्स हैं उन पे यदि मैं बात करूं तो सबसे ज्यादा स्कोरिंग जो चैप्टर्स हैं वो सबसे पहले है मैट्राइसेस एंड डिटर्मिनेंट। मैट्राइसेस और जो डिटर्मिनेंट है वो ऐसे टॉपिक हैं बिल्कुल बेहद ही आसान, सबसे आसान जो चैप्टर्स हैं, अ, जो हमारी एनसीईआरटी में है वो है मैट्राइसेस और डिटर्मिनेंट। तो इनमें सबसे कम टाइम में तुम 10 मार्क्स है वो तुम गेन कर सकते हो। फिर जो चैप्टर आता है वो आता है अपना inverse trigonometric functions. Inverse trigonometric जो फंक्शन है उसमें बेहद ही सिंपल सिंपल जो डेफिनेशन है वही अपने सिलेबस में है, अ, वही अपने को पढ़नी है, है ना। क्योंकि जो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक में जो भारी सवाल जो बनता था boards में वो अपने इस साल सिलेबस में नहीं है। तो बस खाली डोमेन, रेंज और प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच से तुम आईटीएफ के जो 3-4 जो नंबर के जो सवाल आएंगे इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के वो तुम आसानी से ला सकते हो। फिर बात आती है वेक्टर्स एंड थ्री डी की। वेक्टर्स एंड थ्री डी, थ्री डी में भी यदि मैं बात करूं तो प्लेन जो है वो तुम्हारे सिलेबस से इस बार CBSE ने हटा दिया है, केवल स्ट्रेट लाइन है तुम्हारे सिलेबस में। तो वेक्टर एंड थ्री डी जो है वो भी, अ, इस पॉइंट ऑफ व्यू से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, क्योंकि जो, अ, प्लेन जो था, जो एक बहुत भारी पोर्शन था थ्री डी का, मतलब ये मान लो कि 60% जो सवाल थे वो प्लेन से पूछे जाते थे, अब केवल स्ट्रेट लाइन तुम्हारे इस साल सिलेबस में रही है। तो वेक्टर और थ्री डी जो है वो भी तुम कम टाइम में तुम ज्यादा मार्क्स कवर कर सकते हो। हालांकि तुम जो कैलकुलस वाला पार्स वाला जो पोर्शन है वो तुम छोड़, अ, बिल्कुल भी छोड़ नहीं सकते, क्योंकि कैलकुलस जो है सबसे ज्यादा मार्क्स लेके बैठा है 35 नंबर, मतलब तुम सोच सकते हो 80 मार्क्स में से 35 नंबर केवल कैलकुलस कवर करके बैठा है। तो वहां भी तुम्हें जैसे कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी हुआ, ये एनसीईआरटी में काफी इजी दे रखा है और boards में भी काफी इजी पूछा जाता है।
हालाँकि एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव भी इजी पूछा जाता है, बट इसमें मैक्सिमा मिनिमा का एक आधा सवाल जो है वो CBSE टफ डालता है हर एक दो साल में, तो इसका टॉपिक का थोड़ा ध्यान रखें। इंटीग्रेशन और एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव है, इनमें थोड़ा ये भी ध्यान रखें कि जो क्वेश्चन प्रैक्टिस है तुम्हें, वो तुम्हें बढ़िया वाली करनी है। जो बच्चे सिर्फ boards की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो जो कैलकुलस में हो तो ध्यान रखना कैलकुलस के लिए, ये सिर्फ मैं कैलकुलस के लिए बता रहा हूं, एनसीईआरटी प्लस जो एग्जाम्पलर है और प्लस तुम ये मानो तीन चार साल के प्रीवियस ईयर के पेपर, ये तुम्हें लगाने ही लगाने हैं। जो बच्चा सिर्फ boards की प्रिपरेशन कर रहा है वो सिर्फ कैलकुलस का मैं बोल रहा हूं, क्योंकि कैलकुलस में थोड़ी सी क्वेश्चन प्रैक्टिस जो है वो बच्चों को ज्यादा चाहिए होती है। जो बच्चे JEE या NEET की प्रिपरेशन साथ साथ कर रहे हैं वो एग्जाम्पलर को छोड़ के एनसीईआरटी प्लस प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं, प्रीवियस ईयर के पेपर में इसलिए एग्जाम्पलर से ज्यादा वो बता रहा हूं क्योंकि उनको देख के तुम्हें आइडिया लगेगा कि boards में किस टाइप के सवाल जो है वो पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये अपना चैप्टर का वेटेज था। हाँ, हालाँकि जो प्रोबेबिलिटी और एलपीपी है, एलपीपी भी काफी इजी है, प्रोबेबिलिटी में एक आधा सवाल जो है वो टफ देता है, है ना, तो इसलिए प्रोबेबिलिटी जो है वो स्कोरिंग पॉइंट ऑफ व्यू से मैं थोड़ा कम वो करूँगा कि स्कोरिंग जो है वो हालाँकि एक आधा सवाल अटका देता है, वैसे प्रोबेबिलिटी के सवाल बनने वाले होते हैं। तो यदि मैं बात करें अपन चैप्टर वाइज की कौन कौन से टॉपिक्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट हैं, तो जैसे अपना पहला जो चैप्टर है रिलेशन एंड फंक्शन, उसमें यदि मैं बात करूँ तो ऑन टू फंक्शन और इक्विवेलेंस रिलेशन, ये ध्यान रखना ऑन टू फंक्शन पे तो सवाल आएगा ही आएगा, और इक्विवेलेंस रिलेशन पढ़ने के लिए तुम्हें टाइप्स ऑफ रिलेशन पूरा ही पढ़ना पड़ेगा, तो उस पर भी सवाल हमेशा CBSE करती है। तो ये ध्यान रखना दो जो टॉपिक्स हैं ये बेहद ही इंपॉर्टेंट है, और चांसेस यही होते हैं कि CBSE यदि रिलेशंस एंड फंक्शन पे सवाल करेगा तो या तो वो ऑन टू फंक्शन पे करता है या फिर इक्विवेलेंस रिलेशन पे सवाल करता है। ऐसे ही सेकंड चैप्टर की यदि मैं बात करूँ तो सेकंड चैप्टर तो बिल्कुल स्कोरिंग है, तुम्हें हलवा परोस के दे रखा है CBSE ने सेकंड चैप्टर के नाम पे, क्योंकि इसमें रेंज, डोमेन और प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच, ये तीन ही चीजें सिलेबस में है, है ना। बाकी जो टफ क्वेश्चन जो आईटीएफ से बन सकते थे वो तुम्हारे सिलेबस में है ही नहीं, तो काफी स्कोरिंग है। और रेंज, डोमेन, प्रिंसिपल ब्रांच मतलब ऐसा टॉपिक है कि तुम एक दिन भी यदि लेके बैठो ना आईटीएफ तो आराम से तुम boards में अच्छा स्कोर कर सकते हो। Chapter number third matrices. Matrices के यार जितने भी CBSE पिछले सालों में जो पैटर्न मैंने देखा उसमें सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक का जो सवाल है वो CBSE हर साल पूछ, पूछ रही है। तो ध्यान रखना CBSE में boards के लिए सिमेट्रिक एंड स्क्यू सिमेट्रिक मैट्राइसेस ये तुम्हें पक्का करना है। Multiplication of matrices, multiplication of matrices में जो दो मैट्राइसेस का मल्टीप्लीकेशन है वो तुम्हें आता भी होगा, बेहद आसान है, यदि नहीं आता तो सीख लो, क्योंकि मैट्राइसेस के मल्टीप्लीकेशन पे सवाल आते ही आते हैं, चाहे वो ए स्क्वायर या ए क्यूब निकालने के सवाल हो वो भी मल्टीप्लीकेशन से होते हैं, चाहे ए इंटू बी के सवाल हो, इस टाइप के जो सवाल होते हैं वो भी इसमें पूछे जाते हैं। ठीक है, तो ये टॉपिक भी काफी इंपॉर्टेंट है। इन्वर्टिबल मैट्राइसेस जो है वो उसकी जो यूनिकनेस है वो थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है। वैसे इसके जो सवाल हैं वो कम पूछे जाते हैं, खासकर ये जो ऊपर वाले दो टॉपिक हैं symmetric and skew symmetric matrices और मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्राइसेस, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। cbse हर साल इन दो टॉपिक्स में से सवाल करती ही करती है, ठीक है। फिर चैप्टर नंबर फोर्थ डिटरमिनेंट। डिटरमिनेंट में यदि मैं पहला जो मैंने टॉपिक लिखा माइनर्स एंड कोफैक्टर, बेटा इसको ध्यान रखना, चाहे कोफैक्टर की प्रॉपर्टीज हो, जो प्रॉपर्टीज होती है ना कि किसी भी रो या किसी भी कॉलम के एलिमेंट के उन्हीं के कोफैक्टर से मल्टीप्लाई कर दें तो वो डिटरमिनेंट की वैल्यू आ जाती है। उस वाली प्रॉपर्टी पे भी cbse हर एक दो साल में एक सवाल रिपीट करती है। एरिया ऑफ ट्रायंगल ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस पे सवाल आएगा ही आएगा, एक सवाल आएगा ही आएगा हर साल एरिया ऑफ ट्रायंगल पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। एरिया ऑफ ट्रायंगल डिटरमिनेंट की हेल्प से यहाँ पे हमें फाइंड आउट करना होता है। तुमने डिटरमिनेंट टॉपिक पढ़ा है, चैप्टर पढ़ा है, तो तुमने फाइंड आउट किया भी होगा। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल जो है वो बेहद इंपॉर्टेंट है, सवाल पक्का आता है। इनवर्स ऑफ मैट्राइसेस और एडजॉइंट निकालना है, इसका भी सवाल हमेशा आता है। तो ये जो तीन जो टॉपिक है, सॉल्यूशन ऑफ लीनियर जो इक्वेशन है वो एक अच्छा खासा इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, बट cbse में थोड़ा सा कम वेटेज इसको दिया गया है। cbse के पिछले कुछ सालों में इसमें कम ही सवाल पूछे गए हैं, बट ये जो तीन टॉपिक हैं इसमें से एरिया ऑफ ट्रायंगल और एडजॉइंट ऑफ मैट्राइसेस, इनमें तो पक्का सवाल आएगा, है ना, इसमें तो कोई दो राय नहीं कि इनसे सवाल ना दे, हर साल इनसे सवाल आते हैं, तो इस साल भी पक्के चांसेस हैं इनके सवाल आएँगे आएँगे। फिर आता है continuity and differentiability, chapter number fifth. यदि हम डिफरेंशिएबिलिटी की बात करें तो एनसीईआरटी में डिफरेंशिएबिलिटी के नाम पे तो मजाक सा कर रखा है, डिफरेंशिएबिलिटी है ही नहीं, डिफरेंशिएबिलिटी के नाम पे डिफरेंशिएशन है, ये तुम्हें पता है। तो यदि मैं बात करूं तो कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी में कंटिन्यूटी के सवाल जो है वो काफी कम पूछे जाते हैं cbse में, डिफरेंशिएशन के ही जो सवाल हैं वो ज्यादा पूछे जाते हैं। और डिफरेंशिएशन में बात करूं तो derivative of inverse trigonometric function, long answer type में derivative of inverse trigonometric function का जो सवाल है वो यार आने के काफी ज्यादा चांसेस हैं। फिर आता है लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन। लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन काफी इंपॉर्टेंट है, पर जो इसमें सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है ना, जिससे सवाल आता ही आता है, वो है second order derivative. Second order derivative से हर साल सवाल आता है, चाहे तुम पिछले कुछ सालों के पेपर उठा के देख लो, हर साल इसका एक ना एक सवाल मिलेगा। फिर पैरामेट्रिक जो डिफरेंशिएशन है वो भी इंपॉर्टेंट है। पैरामेट्रिक डिफरेंशिएशन में जैसे पिछले साल तो टेंजेंट नॉर्मल सिलेबस में थी, एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में टेंजेंट नॉर्मल जो होता है वो सिलेबस में था, तो पैरामेट्रिक डिफरेंशिएशन तो पक्का ही आना चाहिए था, तो उसके सवाल वो डालता ही डालता था। बट इस साल वो सिलेबस से हटा दिया है, तो मैं इसको थोड़ी सी इससे कम प्रायोरिटी दूँगा कि यार पैरामेट्रिक डिफरेंशिएशन है उसके जो चांसेस हैं आने के वो सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव से तो कम ही है। चैप्टर नंबर सिक्स, यार चैप्टर नंबर सिक्स तो ऐसा चैप्टर है ना जिसमें तुम कुछ छोड़ ही नहीं सकते, है ना, सब कुछ इंपॉर्टेंट है जो भी तुम्हारे सिलेबस में है, चाहे वो इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग फंक्शन हो या फिर मैक्सिमा मिनिमा हो। मैक्सिमा मिनिमा जो है वो ज्यादा खास है, सवाल ज्यादा मैक्सिमा मिनिमा पे boards में पूछे गए हैं, तो ज्यादा खास मैक्सिमा मिनिमा हो है, चाहे वो ओपन इंटरवल में मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू फाइंड आउट करवाए या क्लोज इंटरवल में, मैक्सिमा मिनिमा ज्यादा इंपॉर्टेंट इन टॉपिक्स में बन जाता है। और एओडी के लिए मैं तो ये भी बोलूँगा कि क्वेश्चन प्रैक्टिस है वो थोड़ी जम के कर लेना, वो थोड़ी सही से कर लेना, क्योंकि एओडी में cbse में एक या दो सवाल जो है वो उसमें cbse वाला फंसाता है। अच्छा सवाल एओडी का जाता है, मतलब आता है पेपर में। यदि हम बात करें कि पिछले साल भी तुम पेपर में देखोगे तो एक जो सवाल है उसने अच्छा सवाल पूछा था, तो एक दो सवाल जो है एओडी का वो अच्छा सवाल पूछता है, तो एओडी पे थोड़ा ध्यान रखना। यदि मैं इंटीग्रेशन की बात करूं तो इंटीग्रेशन में इनडेफिनेट इंटीग्रेशन तो तुम्हें पूरा ही पढ़ना है, क्योंकि ये तो बेस है पूरे इंटीग्रेशन का, तो इसको तो तुम छोड़ ही नहीं सकते। मैं यदि डेफिनेट इंटीग्रेशन में बात करूं तो डेफिनेट इंटीग्रेशन जो प्रॉपर्टीज की हेल्प से सोल्व होते हैं, डायरेक्ट ऐसे नहीं कि इंटीग्रेशन करके अपर लिमिट या लोअर लिमिट पुट कर दी, ऐसे नहीं, जो प्रॉपर्टीज के बेस पे जो डेफिनेट इंटीग्रेशन सोल्व होते हैं वो उन पे तुम्हें ज्यादा फोकस करना है, वो cbse ज्यादा पूछती है। और यदि मैं इनडेफिनेट इंटीग्रेशन में भी बताऊं तो इनडेफिनेट इंटीग्रेशन में सबसे ज्यादा जो सवाल पूछे गए हैं वो इन टाइप्स के, अ, क्वेश्चनों में पूछे गए हैं। लीनियर अपॉन क्वाड्रेटिक हुआ, या फिर वन अपॉन क्वाड्रेटिक हुआ, या फिर one linear upon root quadratic, one upon root quadratic, इस टाइप के जो सवाल हैं वो उन पे cbse ज्यादा सवाल करती है। या फिर तुम्हारे पास, अ, ये जो आता है, ये प्रॉपर्टी है ना, e raise to power f, e raise to power x, f x plus f dash x d x, पिछली दो सालों से इससे लगातार सवाल आ रहा है इस प्रॉपर्टी पे कि e raise to power x f x plus f dash x बराबर e raise to power x into f x plus c होता है। पिछले दो सालों से cbse लगातार इस पे सवाल पूछ रही है, तो इसलिए प्रॉपर्टी भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर जो तुम्हारा, अ, जो डेफिनेट इंटीग्रेशन है उसमें मैंने तुम्हें बता ही दिया, जो डेफिनेट इंटीग्रेशन प्रॉपर्टीज की हेल्प से सोल्व होते हैं वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। फिर आता है application of integral. Application of integral बोलो या एरिया अंडर द कर्व बोलो, यदि हम एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल की बात करें तो ध्यान रखना सर्कल और पैराबोला का एरिया स्ट्रेट लाइन के साथ ये, आ, यही आएगा। मैं तो ये बोलूंगा कि यही आएगा क्योंकि हर साल cbse यही पूछता है इसमें। और कोई, आ, जैसे जो कोविड के टाइम से जो पेपर हुए हैं है ना, उनमें एरिया बिटवीन टू कर्व्स जो है वो हटा दिया है, area between curves and straight line he syllabus में है, तो हमेशा इसी पे सवाल पूछती है और इसी पे ही पूछेगी, है ना। और खासकर ध्यान रखना सर्कल और स्ट्रेट लाइन का जो एरिया है ये इंपॉर्टेंट है, पैराबोला और स्ट्रेट लाइन के एरिया से भी। तो सर्कल और जो स्ट्रेट लाइन के बीच का एरिया है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और तुम्हें, अ, ये जो टॉपिक है ये ढंग से कर लेना है। अपन चैप्टर नंबर नाइन पे आते हैं डिफरेंशियल इक्वेशन में। तो ऑर्डर एंड डिग्री का ये मान लो एमसीक्यू, जो तुम्हारे एमसीक्यू आएंगे तो एक नंबर का जो सवाल है वो ऑर्डर और डिग्री का तुम्हें पक्का देखने को मिलेगा डिफरेंशियल इक्वेशन से। तो ऑर्डर एंड डिग्री इंपॉर्टेंट है, एक सवाल आएगा। होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन जो है वो तुम्हें लॉन्ग आंसर टाइप जो क्वेश्चन मिलेंगे उनमें तुम्हें होमोजीनियस के सवाल देखने को मिलेंगे। और होमोजीनियस के सवाल इसलिए cbse ज्यादा पूछता है क्योंकि तुम्हें पता है होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन में वेरिएबल सेपरेबल जो डिफरेंशियल इक्वेशन होती है उसका तो रोल होता ही है, तो होमोजीनियस जिस बच्चे को आती है वो तो आनी ही चाहिए, तो होमोजीनियस इसलिए इंपॉर्टेंट है। और लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मैं जितना इंपॉर्टेंट बोलूं उतना ही कम है।
खास तौर पे boards में हर साल लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन के सवाल पूछे गए हैं। और ध्यान रखना, एक सवाल जो एमसीक्यू है, एक से दो सवाल जो एमसीक्यू है वो डिफरेंशियल इक्वेशन से पक्का पूछा जाएंगे, पक्के पूछे जाएंगे। एक तो होगा ऑर्डर डिग्री का, एक इसमें जो हम इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालते हैं, एक सवाल इंटीग्रेटिंग फैक्टर का निकालने का भी पक्का आएगा। तो डिफरेंशियल इक्वेशन से दो एमसीक्यू पक्के आएंगे, एक ऑर्डर एंड डिग्री का होगा, एक तुम्हारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर जो है लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन में उसका सवाल होगा। तो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट है, इससे तो सवाल आएगा ही आएगा, इससे तो बच के boards वाले जा ही नहीं सकते, तुम यूं मान सकते हो। नेक्स्ट चैप्टर देखें, यदि यदि वेक्टर अलजेब्रा की बात करूं तो वेक्टर अलजेब्रा में डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट जो है, है ना, बिल्कुल आसान चैप्टर है वेक्टर तो एनसीईआरटी में या फिर cbse में। वेक्टर में डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट के प्रॉपर्टीज की हेल्प से जो सवाल बनते हैं, जो प्रॉपर्टीज पे जो सवाल आते हैं वो थोड़े तुम्हें करने की जरूरत है। ऐसे नहीं है कि ए दे देगा बी दे देगा ए डॉट बी निकालना है, ऐसा नहीं देगा। आ, तुम्हें प्रॉपर्टीज पे जो सवाल आते हैं डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट पे, वो प्रॉपर्टीज पे सवाल देखने हैं। और सेक्शन जो फॉर्मूला है उस पे भी सवाल आता है cbse में। सेक्शन फॉर्मूला जो इंटरनली और एक्सटर्नली डिवाइड करने वाले जो सवाल हैं वो सब सेक्शन फॉर्मूला में आते हैं, तो वो भी तुम्हें करने हैं। cbse इस, इस वाले टॉपिक में सेक्शन फॉर्मूला से हर एक साल छोड़ के एक साल जो है वो सवाल करती है। डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट तो उसके चहेते टॉपिक हैं ही, वो सवाल इन्हीं से रेगुलर पूछता रहता है। यदि हम बात करें थ्री डी ज्योमेट्री की, तो थ्री डी ज्योमेट्री वैसे तो काफी बच्चों को टाइम लगता था समझने में, बट cbse ने इस साल मतलब बच्चों पे काफी ज्यादा रहम खाया है कि उसने प्लेन्स ही हटा दिया, पूरा का पूरा जो प्लेन है वो सिलेबस से हटा दिया, केवल स्ट्रेट लाइन है। तो ये तीन टॉपिक तुम्हारे पास रह जाते हैं ढंग से, ढंग के टॉपिक जो कि करने हैं वो है direction cosine and direction ratio. Direction cosines का जो रिलेशन होता है L square plus M square plus N square बराबर वन, उसका cbse हर दो तीन साल में एक बार सवाल पूछ लेती है। ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ज्यादा इंपॉर्टेंट है shortest distance between skew lines, चाहे स्क्यू लाइंस हो या फिर पैरेलल लाइंस पे भी सवाल पूछे हैं, स्क्यू लाइंस पे सवाल ज्यादा पूछे हैं, पैरेलल लाइंस पे भी पूछे हैं, तो दोनों जो फॉर्मूले हैं, चाहे वो स्क्यू लाइंस पे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस हो या पैरेलल लाइंस के बीच में डिस्टेंस की बात हो, दोनों तुम्हें करने हैं। एंगल बिटवीन टू लाइंस, इनमें जो परपेंडिकुलरिटी की जो कंडीशन होती है उस पर सवाल cbse करती है। बट सबसे इंपॉर्टेंट जो जो टॉपिक है इस चैप्टर में वो है shortest distance between two skew lines. फिर आता है एलपीपी, चैप्टर नंबर 12 जो है वो आता है linear programming problem. Linear programming problem में एक टाइप का ही सवाल पूछता है, या तो पूछेगा फिजिबल या इनफिजिबल रीजन, या फिर पूछेगा फिजिबल या इनफिजिबल सॉल्यूशन। मतलब सॉल्यूशन का तो सवाल हमेशा पूछता है, चाहे वो बाउंडेड प्रॉब्लम हो चाहे वो अनबाउंडेड प्रॉब्लम हो, तो दोनों तुम्हें करनी है। एलपीपी जो है वो काफी ज्यादा स्कोरिंग है और इस पे बस तुम्हें जो तुम्हारे पास जो क्वेश्चन बन के आता है उससे जो एलपीपी जो तुम बनाते हो, उनसे जो इक्वेशन जो बनाते हो वो उनकी तुम्हें प्रैक्टिस करनी है कि हमें क्वेश्चन दे दी दे रखा हो तो उनसे इक्वेशंस कैसे बन, बनती हैं। वो इक्वेशंस बन गई उसके बाद तो एलपीपी बिल्कुल आसान होता है। तो एलपी में सबसे ज्यादा जो प्रैक्टिस है वो इक्वेशन बनाने पे करनी है, फिर उसके बाद इनफिजिबल या फिजिबल रीजन या सॉल्यूशन निकालना वो तो बिल्कुल आसान है ही, वो तो तुम कर ही लोगे।
अब अपन आते हैं लास्ट चैप्टर प्रोबेबिलिटी में। प्रोबेबिलिटी में सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट है वो है बेस थ्योरम। ध्यान रखना, बेस थ्योरम पे हमेशा सवाल पूछा जाता है, बेस थ्योरम पे हमेशा सवाल पूछा जाएगा। इसमें प्रोबेबिलिटी में जो एमसीक्यू है वो cbse ज्यादा चांसेस है कि टोटल प्रोबेबिलिटी थ्योरम पे एमसीक्यू कर दे, है ना। टोटल प्रोबेबिलिटी छोटी सी होती है और या तो टोटल प्रोबेबिलिटी से पूछेगा या फिर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी से भी एमसीक्यू बनाता है। तो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी इसलिए इंपॉर्टेंट है, इंडिपेंडेंट इवेंट की डेफिनेशन से ही सवाल पूछ लेता है cbse में, तो इंडिपेंडेंट, अ, जो इवेंट्स हैं वो भी काम की हैं। प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन एंड जो मीन है वो भी तुम्हारे इस साल सिलेबस में ऐड कर दिया है, तो एक सवाल जो है वो इससे पक्का आएगा। तो ये हमने देखे कि मैथ्स में 2023 का जो पेपर होने वाला है तुम्हारा, उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स जो हैं हर चैप्टर में इंपॉर्टेंट है। और ये जो टॉपिक्स मैंने बताए हैं, यदि जिस बच्चे ने ये कर लिए तो ये मानो 90% जो सिलेबस, जो क्वेश्चन पेपर है वो तुमसे आराम से सोल्व हो जाएगा, क्योंकि cbse में ये, अ, देखना बेहद ही आसान है पिछले क्वेश्चन पेपर की हेल्प से कि सवाल के किन किन टॉपिक्स से पूछे जा सकते हैं। सो, ये वीडियो जो है वो तुम्हें काफी हेल्प करेगी तुम्हारी प्रिपरेशन में। All the very best.